नमस्कार दोस्तों, this is Sonu Ahlawat. सबसे पहले तो आप सभी लोगों से मैं माफी चाहता हूं कि लास्ट दो Sunday से The Current Affairs show को मैं कंटिन्यू नहीं रख पाया, क्योंकि यार कुछ सिचुएशंस ही ऐसी आ गई थी जिसकी वजह से दो शो हमारे मिस हो गए। लेकिन यार कोई बात नहीं, आपको बिल्कुल भी नुकसान नहीं होने दूंगा। आज के इस एपिसोड में लास्ट दो वीक के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट इवेंट्स थे वो मैंने यहाँ पर इंक्लूड किए हुए हैं, तो आप प्रॉपर नोट्स बनाते हुए चलिएगा। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं episode number 21 The Current Affairs show का, जो कि काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आपके हर एक competitive exam में यहीं से ही करंट अफेयर के क्वेश्चंस बनेंगे, इसलिए एवरी Sunday को फॉलो करते रहिए और रेगुलर बेसिस पर every Sunday the current affairs show चलता रहेगा। काफी सारे लोग बोल रहे थे कि भैया आपने Current Affairs show बंद क्यों कर दिया? बंद बिल्कुल भी नहीं हुआ था, कुछ सिचुएशंस ही ऐसी थी, मैं आपको किसी और दिन बताऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का एपिसोड कुछ इंटरेस्टिंग है, बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिएगा। फटाफट शुरू करते हैं। और हाँ फ्रेंड्स, आपको एक और इंपॉर्टेंट बात बता दूं, अब तक The Current Affairs show के जितने भी एपिसोड हो चुके हैं आपको सभी चैनल के ऊपर मिल जाएंगे। आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी The Current Affairs show के नाम से, वहां पर आप सभी एपिसोड को देख सकते हैं सीरियल वाइज। तो चलिए बात करते हैं आज के एपिसोड के first most important current event के बारे में। नासा ने रचा इतिहास, मंगल की सतह पर उतारा परसेवरेंस रोवर। फ्रेंड्स, आपने न्यूज वगैरह में देख ही लिया होगा, अमेरिका की स्पेस रिसर्च एजेंसी नासा ने फाइनली हिस्ट्री क्रिएट कर दिया। उन्होंने मार्स के ऊपर दुनिया का पहला रोवर लैंड करा दिया है सक्सेसफुली। फ्रेंड, जो आप ये स्क्रीन पर देख रहे हैं रोवर ऐसा ही दिखाई देता है जो कि उन्होंने लैंड कराया है। ये एक एनिमेटेड इमेज है, लेकिन देखने में बिल्कुल ऐसा ही है और ये दुनिया में पहली बार ऐसा हुआ है। इसके बाद चाइना भी इस कोशिश में लगा हुआ है कि वो अपना लैंड कराए, अपना रोवर कुछ ही दिनों में करा देगा, क्योंकि उन्होंने भी लॉन्च कर दिया है। तो फ्रेंड्स, ये दुनिया का पहला रोवर रहने वाला है। ये जो रोवर उन्होंने भेजा है ये 10 साल तक मार्स के ऊपर काम करेगा, यानी कि रिसर्च वगैरह करेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात इससे रिलेटेड ये है कि जो ये रोवर है ये सोलर एनर्जी से नहीं चलने वाला है, जैसे कि सब लोग सोचते हैं कि सूरज से एनर्जी लेगा और तब जाके चार्जिंग वगैरह होके काम करेगा। नहीं, ये जो रोवर है मार्स के ऊपर ये हमारा परमाणु ऊर्जा से चलेगा, यानी कि प्लूटोनियम से चलने वाला ये पहला रोवर है। प्लूटोनियम को ईंधन के रूप में इस्तेमाल करेगा। इसका जो वजन है लगभग 1000 किलोग्राम इसका वजन था, तो बहुत बड़ी बात है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है इस मिशन से रिलेटेड, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस मिशन को जो लीड करने वाली टीम थी उसमें से एक इंडियन अमेरिकन साइंटिस्ट जिनका नाम वैज्ञानिक डॉक्टर स्वाति मोहन थी। जो लैंडर का प्रोसीजर था ना, जो लैंड करने का कंप्लीट सिस्टम था, वो इन्होंने बनाया था। इंडियन अमेरिकन ये एक साइंटिस्ट है स्वा, स्वाति मोहन, याद रखिएगा, ठीक है। मिशन को लीड करने वाली टीम में ये थी जो कि इंडियन की। एक साल की उम्र में ही ये अमेरिका चली गई थी और नासा में इन्होंने काम करना शुरू कर दिया था पढ़ाई वगैरह करके उसके बाद। तो बहुत इंपॉर्टेंट करंट इवेंट बन जाता है, याद रखिएगा। दुनिया का पहला रोवर मार्स के ऊपर किसने भेजा? नासा ने भेजा, और इनका नाम याद रखिएगा Swati Mohan. Next current event की तरफ चलते हैं।
प्रधानमंत्री मोदी ने असम में महाबाहु ब्रह्मपुत्र का किया उद्घाटन। फ्रेंड्स, महाबाहु ब्रह्मपुत्र ये एक योजना है, इसका उद्घाटन फाइनली भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने असम में कर दिया है। इस योजना का मकसद क्या है? इस योजना का मकसद यह है जो भारत का पूर्वी इलाका है यानी कि ईस्टर्न स्टेट्स हैं, जैसे कि हमारा असम हो गया, नागालैंड हो गया, मिजोरम हो गया, जितने भी स्टेट्स हैं उनमें कनेक्टिविटी बढ़ाना और वहां पर डेवलपमेंट लेकर आना, और जो इलाके असम में ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे हैं, साथ ही बराक नदी के किनारे हैं, उनको बहुत ज्यादा विकसित करना, डेवलपमेंट करना, साथ ही उन तक कनेक्टिविटी को बढ़ाना। जो भारत के हमारे वेस्टर्न इलाके हैं और ईस्टर्न, उनके अंदर जबरदस्त कनेक्टिविटी बढ़ाना, साथ ही जो ब्रह्मपुत्र नदी है यहाँ भी काफी सारी डेवलपमेंट की जाएंगी, वहां पर शिप वगैरह छोड़े जाएंगे ऐसा बताया जा रहा है, ताकि जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम होता है वो और भी आसानी से चल सके। और नितिन गडकरी जी ने यह भी कहा है इस योजना के लॉन्च होने के बाद कि ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर असम के अंदर एक पुल बनाने की मांग लगभग 10 साल पुरानी है, जो कि इस योजना के तहत कंप्लीट कराई जाएगी। इस योजना का जो इस प्रोजेक्ट का जो बजट रहा है वो लगभग 3231 करोड़ रुपए के आसपास बजट है। तो याद रखिएगा, महाबाहु ब्रह्मपुत्र योजना कहां पर लॉन्च हुई? असम के अंदर लॉन्च हुई। जो पूर्वी इलाके हैं उनमें कनेक्टिविटी बढ़ाना और उनको विकसित करने के लिए इस योजना का उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी के थ्रू किया गया है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, भारत इस साल अस्त्र मार्क टू मिसाइल का परीक्षण करेगा। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इसरो से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। जो फ्रेंड्स करंट अफेयर के एक टॉपिक है ना, science and technology and research, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है। एनटीपीसी के एग्जाम में आपने देखा होगा लगातार 8 से 10 क्वेश्चन साइंस एंड टेक्नोलॉजी से बन रहे हैं। तो याद रखिएगा क्वेश्चन डीआरडीओ इसरो से रिलेटेड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो फाइनली 2021 चला हुआ है, तो इसी के अंदर भारत अपनी अस्त्र मार्क टू मिसाइल का परीक्षण कर लेगा। ये जो मिसाइल है दिखाई दे, ऐसे ही दिखाई देती है, मतलब दिखने में ऐसी है, नाम है अस्त्र मार्क टू। इसकी खास बात यह है कि ये भारत द्वारा ही बनाई गई है। DRDO, defence research and development organisation, इस मिसाइल को बनाया है डीआरडीओ ने, यानी कि मेक इन इंडिया का जो नारा है वो सक्सेसफुल होता नजर आ रहा है। और साथ ही जो आत्मनिर्भर भारत है उसके तहत ये सब काम किए जा रहे हैं कि भारत के अंदर ही मिसाइल बनाई जाए, भारत के अंदर ही टैंक बनाई जाए, सब कुछ भारत के अंदर ही होगा, भारत बाहर एक्सपोर्ट करेगा। तो काफी बड़ी बात है। ये जो मिसाइल है हवा से हवा में वार करने वाली मिसाइल है, यानी कि धरती से काम नहीं करेगी। जो एयरक्राफ्ट है, लड़ाकू विमान है, भारत के फाइटर प्लेन्स है, उनके थ्रू इसको लॉन्च किया जाता है। देखिए ये फाइटर जेट है और इसके थ्रू ये लॉन्च की जा रही है, मतलब ये एक करके दिखाया हुआ है, एनिमेशन है ताकि आप इसको समझ पाए। इसकी जो रेंज है लगभग 100 किलोमीटर की है, यानी कि 100 किलोमीटर दूर तक ये वार कर सकती है। सबसे खास बात यह है जो इस मिसाइल की स्पीड है वो साउंड की स्पीड की 4 गुना है। साउंड की स्पीड कितनी है? तीन सौ 343 मीटर पर सेकंड है, उसका चार गुना कितना हो जाएगा, तेरह सौ बहत्तर मीटर पर सेकंड इसकी स्पीड है। तो देखिए मतलब एक सेकंड में एक किलोमीटर एक किलोमीटर तीन सौ बहत्तर मीटर तक की स्पीड में चलेगी, तो बहुत तगड़ी स्पीड हो जाएगी, आप सोच के देखिएगा, ठीक है। तो बहुत बड़ा काम हुआ है। अस्त्र मार्क टू मिसाइल का नाम याद रखिएगा, ये पूछेगा कि किसने बनाई, डीआरडीओ ने बनाई, लॉन्च कब होगी, 2021 में इसका सफल परीक्षण हो जाएगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन बनेंगे, स्पीड वगैरह के बारे में पूछ लिया जाएगा। और क्या ये धरती से हवा में वार करने वाली मिसाइल है, ये भी पूछ लिया जाएगा। नहीं, ये हवा से हवा में वार करने वाली मिसाइल है। नेक्स्ट चलते हैं, पश्चिम बंगाल सरकार ने लॉन्च की मां कैंटीन, मात्र पांच रुपए में मिलेगा भोजन। ये भी बहुत बड़ा काम हुआ है इंडिया के अंदर। क्वेश्चन सीधा सीधा ये बन जाएगा कि कौन सी राज्य सरकार ने मां कैंटीन लॉन्च की। अब ये है क्या, ये भी समझ लीजिए फ्रेंड। जो ये मां कैंटीन लॉन्च किया है पश्चिम बंगाल सरकार ने, यानी कि ममता बनर्जी ने, इसका मकसद क्या है? इसका मकसद यह है कि जो मतलब लोग हैं जो अफोर्ड नहीं कर पाते खाना, जो गरीब वर्ग के लोग हैं बहुत ज्यादा, ठीक है, फिर श्रमिक हैं जो काम करते हैं फैक्ट्री में, मजदूरी वगैरह करते हैं लेकिन खाना अफोर्ड नहीं कर पाते, उनको पांच रुपए में खाना प्रोवाइड किया जाएगा, यानी कि पूरा भोजन प्रोवाइड किया जाएगा, पका हुआ खाना प्रोवाइड किया जाएगा। इसमें सरकार पंद्रह रुपए की प्रति व्यक्ति के खाने के लिए सब्सिडी देगी, लेकिन जो व्यक्ति को खाना मिलेगा वो पांच रुपए में ही मिलेगा, यानी कि पांच रुपए का भुगतान करना पड़ेगा और उसको भरपेट खाना मिल जाएगा। तो यार बहुत बड़ी योजना है। पूछा जाएगा कि किस सरकार ने लॉन्च की, कहां पर लॉन्च हुई, पश्चिम बंगाल सरकार ने लॉन्च की मां स्कीम। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री मोदी ने आर्मी को सौंपा अर्जुन टैंक। जिन लोगों ने 26 जनवरी की परेड देखी होगी तो ये टैंक आपने उसमें जरूर देखा होगा, क्योंकि परेड में ये टैंक शामिल हुआ था। अर्जुन टैंक, इसका पूरा नाम है एम वन ए, यानी कि मार्क वन ए, ठीक है, नाम दिया गया इसको अर्जुन टैंक। फाइनली इसका भी परीक्षण हो चुका था, आपको पता ही होगा, और नरेंद्र मोदी ने ये इंडियन आर्मी को सौंप दिया है अर्जुन टैंक। अब इंडियन आर्मी का हिस्सा है। बहुत बड़ी रेंज वाला टैंक है और बहुत बड़ा टैंक है। लगभग पहली बटालियन को इंडियन आर्मी की 118 टैंक दिए जाएंगे। और इस टैंक की भी खास बात यह है कि ये कंप्लीटली मेड इन इंडिया है, यानी कि आत्मनिर्भर का नारा पूरा होते हुए नजर आ रहा है। ये भी DRDO defence research and development organisation ने ही बनाया है, मेड इन इंडिया टैंक है। नाम है अर्जुन एम वन ए। टैंक ऐसा दिखाई देता है क्योंकि 26 जनवरी की परेड में शामिल था, ये अर्जुन टैंक है। नेक्स्ट है, डेज से रिलेटेड भी क्वेश्चन आ गया। वैसे इतने इंपॉर्टेंट डेट्स अब नहीं थे, जनवरी में था, फरवरी में नहीं था, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है। 20 फरवरी को विश्व भर में विश्व सामाजिक न्याय दिवस मनाया जाता है। फ्रेंड्स, हाल ही में 20 फरवरी गई है, कल ही थी 20 फरवरी। तो 20 फरवरी को पूरी दुनिया में world day of social justice यानी कि सामाजिक न्याय दिवस मनाया जाता है। ये दिन क्यों मनाया जाता है? इसका मकसद यह है कि जो सोशल जस्टिस है या फिर जैसे कि सामाजिक मुद्दे हैं, जैसे कि बेरोजगारी का बहुत बड़ा मुद्दा है, साथ ही बहिष्कार का बहुत बड़ा मुद्दा है, एक गरीबी का बहुत बड़ा मुद्दा है, इनको दूर करने के प्रयासों के लिए, ठीक है, जागरूक करने के लिए लोगों को ये दिन मनाया जाता है। क्योंकि सबसे बड़ा जो सोशल जस्टिस है, सामाजिक न्याय है, वो गरीबी है, साथ ही बेरोजगारी है आजकल के युवाओं में। तो इन मुद्दों से लड़ने के लिए, साथ ही इनसे उभरने के लिए, प्रयास करने के लिए, बेरोजगारी के दूर करने के लिए यह दिन मनाया जाता है, लोगों को जागरूक करने के लिए। I hope याद हो गया होगा। 20 फरवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व सामाजिक न्याय दिवस, इंग्लिश में वर्ल्ड सोशल जस्टिस डे। याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है, <clears throat> ये भी इंपॉर्टेंट है, सभी इंपॉर्टेंट है वैसे तो, फिर मैं आपको बता देता हूं कौन सा मोस्टली इंपॉर्टेंट है। हैदराबाद को 2020 tree city of the world की मान्यता दी गई है। ये भी अपने आप में बहुत बड़ा बड़ी बात है। दुनिया भर की कंट्रीज के अंदर होंगी, दुनिया भर के शहर इसके अंदर होंगे, लेकिन एक शहर हमारा भारत का हैदराबाद इसमें आ गया है। सबसे पहले तो समझिए कि tree of the city world की क्यों दिया जाता है। ये इसलिए दिया जाता है कि अपने शहर में जो वन है, पेड़ पौधे हैं, उनकी संरक्षण, उनका संरक्षण करने के लिए, बचाव करने के लिए, अच्छी तरीके से ट्री को रखने के लिए अपने शहर में, इसलिए दिया जाता है ये जो भी रिवॉर्ड है आप कह लीजिए। तो सबसे पहले समझते हैं कि ये रिपोर्ट किसने निकाली है और किसने ये सम्मान दिया है हैदराबाद को। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जो यूनाइटेड नेशन की है, उसने ये रिवॉर्ड दिया है हैदराबाद को। लगभग इक्यावन सिटी यानी कि इक्यावन ऐसे शहर है दुनिया भर के जिनको ये सम्मान मिला है, उसमें से एक हमारा हैदराबाद है, लेकिन भारत का इकलौता शहर हैदराबाद है जिसको ये सम्मान मिला है 2020 tree city of the world. देखिए रिपोर्ट के मुताबिक अधिकांश शहर अमेरिका के हैं, ऐसे काफी सारे शहर अमेरिका के हैं जिनको ये सम्मान मिला है। ब्रिटेन के ज्यादातर शहर है उस लिस्ट में, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया के ज्यादातर शहर है, लेकिन भारत का एक शहर हैदराबाद इसमें इंक्लूड किया गया है। याद रखिएगा 2020 tree city of the world. Next है, किंग इलेवन पंजाब ने अपना नाम बदल किया पंजाब किंग्स। जो लोग क्रिकेट लवर है ऑब्वियसली इसके बारे में जानते होंगे। किंग इलेवन पंजाब टीम है आईपीएल की, बहुत बढ़िया टीम है, सब लोग जानते होंगे। मुझे तो इतना क्रिकेट के बारे में नॉलेज नहीं है, लेकिन थोड़ी बहुत नॉलेज है जितने जिससे अपना काम चल चल जाता है। तो इसने फाइनली अपना नाम बदल गया, यानी कि प्रीति जिंटा की शायद ये टीम है, और किंग इलेवन पंजाब के नाम से अब आप लोग अब तक जानते थे, लेकिन अब इस टीम का नाम हो चुका है पंजाब किंग्स। अब डायरेक्टली पंजाब किंग्स के नाम से टीम जानी जाएगी। एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन ऐसा ही बन जाएगा कि कौन सी आईपीएल की टीम ने हाल ही में अपना नाम बदला, या फिर किंग्स इलेवन पंजाब की टीम का नाम बदलकर अब क्या हो गया है, पंजाब किंग्स हो गया है, ऑब्वियसली जानते होंगे। फिलहाल के जो इसके कैप्टन हैं केएल राहुल है, इससे पहले युवराज सिंह, वीरेंद्र सहवाग भी रह चुके हैं और ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं जिनका नाम मुझे याद नहीं आ रहा, वो भी किंग्स इलेवन पंजाब के कैप्टन रह चुके हैं। प्लीज बताइएगा कि उस खिलाड़ी का नाम क्या था।
नेक्स्ट करंट इवेंट की तरफ चलते हैं। अमेरिका ने उड़ने वाली पहली हाइब्रिड कार को दी मंजूरी। ये अपने आप में यार एक हिस्ट्री क्रिएट हुई है। अमेरिका ने अप्रूवल दे दिया है। पहले तो अमेरिका ने ऐसी कार बना ली है, हाइब्रिड कार बना ली है जो कि हवा में उड़ेगी, ठीक है। साइज देखिए, दिखने में बिल्कुल ऐसी है, मतलब यही है वो जो डिजाइन आप सामने देख रहे हैं। ये जो कार है किसने बनाई थी और किसने इसको मंजूरी दी, ये मैंने नीचे लिखा हुआ है। अमेरिका परिवहन विभाग के अंतर्गत आने वाले फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन ने टेराफुगिया ट्रांजिशन, टेराफुगिया एक बड़ी कंपनी समझ लीजिए अमेरिका की है टेराफुगिया, जिसने इस कार को बनाया है, यानी कि हाइब्रिड उड़ने वाली कार को बनाया है, के द्वारा तैयार हाइब्रिड ग्राउंड एयर व्हीकल। ये एक ग्राउंड एयर व्हीकल है, यानी कि धरती से हवा में उड़ने वाली, सड़क पर चल रही है और चलते चलते हवा में भी इसको उड़ाया जा सकता है और हवा से धरती पर लैंड कराया जा सकता है, फिर धरती में भी ये चलेगी, यानी कि सड़क के ऊपर चलेगी। तो इस टाइप की ये गाड़ी रहने वाली है, ठीक है। को 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ाए जाने की अनुमति मिल गई है, यानी कि जो इसकी स्पीड रहेगी 160 किलोमीटर प्रति आवर की स्पीड रहेगी, जो कि अपने आप में काफी अच्छी स्पीड है और हवा में उड़ने में भी काफी मजा आने वाला है। तो फाइनली इसको अप्रूवल मिल चुका है, किसकी तरफ से? अमेरिका परिवहन विभाग की तरफ से जो इसको अप्रूवल मिला है। केवल जो पायलट्स हैं वो फिलहाल इसको उड़ा सकते हैं और जो फ्लाइंग स्कूल्स हैं जो कि फ्लाइट सिखाते सिखाते हैं, पायलट बनाते हैं, उनको इस कार को उड़ाने की अनुमति मिली है। तो चलिए देखते हैं क्या रहने वाला है। अमेरिका के अंदर कार उड़ती नजर आएंगी, फिर कुछ साल बाद ऑब्वियसली भारत के अंदर भी उड़ती नजर आएंगी। तो अपने आप में काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन रहने वाला है। नेक्स्ट इवेंट की तरफ चलते हैं। <clears throat> टाटा ने बिग बास्केट में अड़सठ प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदने का समझौता किया। ऐसे क्वेश्चन अक्सर बनते हैं, टाटा, रिलायंस या फिर जितने भी पार्टनरशिप होते हैं, जैसे कि आइडिया और वोडाफोन से रिलेटेड एग्जाम में कितने क्वेश्चन बने थे, ठीक है। देखने में ऐसा लगता है कि थोड़ा बिजनेस टाइप का क्वेश्चन है, लेकिन बनता है क्योंकि इकोनॉमिक्स से रिलेटेड हो जाता है। तो याद रखिएगा, एक बिग बास्केट कंपनी है, लगभग 2011 में शुरू हुई थी, जो कि घर का राशन किराना जो होता है ना, वो मतलब ऑनलाइन शॉपिंग वहां से आप कर सकते हैं। तो फाइनली जो टाटा है, इसको तो आप जानते होंगे, टाटा ग्रुप्स, इसने बिग बास्केट की हिस्सेदारी खरीद ली है। अनाउंसमेंट हो चुकी है, अड़सठ परसेंट हिस्सेदारी अब टाटा की रहने वाली है, यानी कि बस समझ लीजिए बिग बास्केट टाटा के पास चली गई है। और जो ये हिस्सेदारी रहने वाली है कितने करोड़ रुपए की रहने वाली है, देखिए 9500 करोड़ रुपए में ये अड़सठ परसेंट की हिस्सेदारी टाटा ग्रुप ऑफ कंपनी ने खरीदी है। जो बिग बास्केट है इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन है? शाहरुख खान है, ऑब्वियसली जानते होंगे या फिर जानना चाहिए क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन ब्रांड एम्बेसडर थे बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, जैसे कि एनटीपीसी में फेयर एंड लवली के ब्रांड एम्बेसडर पूछे गए, साथ ही स्वच्छ भारत अभियान के ब्रांड एम्बेसडर के बारे में पूछा गया, साथ ही बायजूस के ब्रांड एम्बेसडर के बारे में पूछा गया। तो याद रखिएगा बिग बास्केट के ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान है और अड़सठ परसेंट की साझेदारी टाटा ग्रुप ऑफ कंपनी ने खरीद ली है बिग बास्केट में।
नेक्स्ट है, रूस और ईरान के दो दिवसीय नौ सैनिक अभ्यास में शामिल होगा भारत। काफी सारे लोग कमेंट करके पूछते हैं जब भी मैं कोई इस टाइप का करंट इवेंट आपके सामने डिस्कस करता हूं कि भैया ये क्या होता है कि भारत की थल सेना और किसी और दूसरे देश की थल सेना ने अभ्यास किया, या फिर भारत की वायु सेना और किसी दूसरे देश की सेना ने मिलकर एक अभ्यास किया। और ऐसे ही अब क्वेश्चन आ गया है, रूस और ईरान के दो दिवसीय नौसेना, ठीक है, अभ्यास में शामिल होगा भारत। अब ये पंगा क्या है, देखिए जैसे कि रूस और ईरान की जो नौसेना है यानी कि नेवी है, इनकी मिलकर एक अभ्यास करती है, प्रैक्टिस करती है, ठीक है। जो इंडियन नेवी है जैसे कि उसका कुछ काम होता है डेफिनेटली, जो कि डिफेंस का काम करती है अपनी समुद्र के पानी के अंदर, तो जो काम होता है उसका, उसके ऊपर दोनों देश मिलकर प्रैक्टिस करते हैं। जो उनके पास एक्सपीरियंस है, मान लीजिए रूस की नौसेना के पास अपना कुछ एक्सपीरियंस है, वो भारत के साथ शेयर करेगी, मिलकर प्रैक्टिस करेगी, यानी कि भारत की नौसेना को सिखाएगी, और जो भारत की नौसेना के पास अपना एक्सपीरियंस है, जो ये अलग जानते हैं, ये उसको सिखाएगी, यानी कि मिलकर प्रैक्टिस करते हैं। एक प्रैक्टिस होता है ये दो दिवसीय, यानी कि दो दिन का। तो फाइनली रूस और ईरान का दो दिवसीय अभ्यास चल रहा था, यानी कि प्रैक्टिस चल रहा है, तो उसी के अंदर भारत भी शामिल हुआ है अपनी नौसेना के साथ, यानी कि अपनी नौसेना की कुछ टुकड़ी के साथ। तो ये देखिए रियल इमेजेस है, यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट भी लिखा हुआ है। यह अभ्यास हिंद महासागर के उत्तरी भाग में हो रहा है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। यही तो बनता है कि रूस और ईरान और जो भारत की नौसेना के बीच अभ्यास चला वो कहां पर हुआ, कौन से महासागर में हुआ, तो हिंद महासागर के उत्तरी भाग में हुआ, ठीक है, याद रखिएगा। इस ड्रिल में आए आगे हाई सॉरी हवाई लक्ष्य, समुद्र में शूटिंग वगैरह की प्रैक्टिस की जाती है, साथ ही जहाजों को मुक्त करने के साथ साथ बचाव और खोज, एंटी पायरेटेड ऑपरेशन शामिल है, यानी कि जो ऑपरेशन को पायरेसी कर देते हैं ना, ओपन कर देते हैं, उसकी एंटी पायरेसी के ऊपर भी काम किया गया है। साथ ही समुद्र में फायरिंग वगैरह के ऊपर भी काम किया गया, प्रैक्टिस की गई है तीनों देशों की नौसेना ने मिलकर, जिसमें अपना इंडिया, साथ ही ईरान और साथ ही हमारा रूस है। नेक्स्ट है, लास्ट है शायद आज का करंट इवेंट, लेकिन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स कभी भी ये मत सोचिएगा कि यार ये तो मैंने तेरह से चौदह ही करंट इवेंट डिस्कस किए, इनसे क्या होगा। काफी लोग बोल देते हैं कि भाई आपने तो इतने से ही करंट इवेंट डिस्कस किए, एक हफ्ते में Sunday में आप लेकर आते हो। फ्रेंड्स ऐसा नहीं है, डेली मैं भी आपके लिए सौ सौ करंट इवेंट लेकर आ सकता हूं एवरीडे, लेकिन कुछ फायदा नहीं होगा। मैं आपके लिए वो मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट इवेंट लेकर आता हूं जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, एकदम सिलेक्टेड फिल्टर करके लेकर आता हूं। पूरे वीक में जितने भी करंट इवेंट बने उनमें से लेकर आया, निकाले, फिल्टर किए, सिलेक्ट किए कि हाँ ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अपना एक्सपीरियंस लगाते हैं, टीम ऊपर प्रॉपर काम कर दिया। अब ये नहीं आप डेली टाइम वेस्ट कर रहे हो, दो दो घंटा करंट अफेयर के ऊपर आपने वेस्ट कर दिया, डेली सौ सौ करंट इवेंट पढ़ रहे हो, लेकिन एग्जाम में देखा सब कुछ भूल गए जो पढ़ा था और मतलब आया कुछ नहीं। लेकिन कम पढ़ो, अच्छा पढ़ो, बेस्ट पढ़ो, सिलेक्टेड पढ़ो, फिल्टर करके पढ़ो, जब भी तो सिलेक्शन होगा। और जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ से इंपॉर्टेंट है वो पढ़ो, ठीक है। कम जरूर है लेकिन एग्जैक्ट है जो इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स।
भीमबेटका में मिला दुनिया के सबसे पुराने जानवर का जीवाश्म। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, हर बार ये कहता हूं बड़ा इंपॉर्टेंट है। भीमबेटका ये क्या है फ्रेंड्स? ये आपने सुना होगा, मध्य प्रदेश के अंदर एक जिला है रायसेन, उसके अंदर पड़ता है भीमबेटका। ये कहा जाता है कि यहाँ पर बहुत सारी गुफाएं हैं, बहुत सारे ऐसे अवशेष मिलते हैं, आदि मानव जो थे उनके होमोसेपियंस जिन्हें बोलते हैं, उनके द्वारा बनाई गई कुछ कला आकृति हैं, यानी कि बहुत पुराना इलाका है, ठीक है, उनके द्वारा बनाई गई गुफाएं वगैरह हैं, बहुत पुराना। तो यहां पर ही भीमबेटका यानी कि मध्य प्रदेश के रायसेन में ही कुछ सबसे पुराने अवशेष मिले हैं एक जानवर के, ठीक है, जीवाश्म जिसे बोलते हैं। जानवर का नाम क्या है ये पता लगाया गया है, डिकिनसोनिया, उस जानवर का नाम है डिकिनसोनिया। और ये कितने पुराने अवशेष मिले हैं सुनकर हैरान रह जाओगे, सत्तावन करोड़ पुराने ये अवशेष मिले हैं, और ये भारत के अंदर, और ये दुनिया में केवल भारत के अंदर ही मिले हैं सबसे पुराने जानवर के अवशेष। जानवर का नाम है डिकिनसोनिया। ये कैसे पता चला है? क्योंकि फ्रेंड्स कुछ ही साल पहले ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी इसी जानवर के अवशेष मिले थे, लगभग पता नहीं कितने लाख पुराने अवशेष थे, और उनसे जब ये मैच किया तो पता चला ये डिकिनसोनिया जानवर के ही अवशेष हैं। और ये पुष्टि हुई है कि भारत के अंदर ये सबसे पुराने इस जानवर के अवशेष मिले हैं। तो याद रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है, भीमबेटका में मिले हैं ये अवशेष। तो फ्रेंड्स ये था आज का complete current event. I hope आपको मजा आया होगा और कुछ नया सीखा होगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने यहाँ पर लगा दिया है, जो भीमबेटका दिखाई देता है कुछ ऐसा है, ये कुछ गुफाएं आदिमानव द्वारा बनाई गई और ये कुछ आकृतियां हैं जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर भी कुछ डिजाइन वगैरह किया गया है। तो ऐसा भीमबेटका दिखाई देता है, वहीं पर ये अवशेष मिले हैं। तो ये था आज का लास्ट करंट इवेंट। तो फ्रेंड्स अब मैं आप सभी लोगों से कम पूछता हूं, आपको इनमें से सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट करंट इवेंट कौन सा लगा? क्योंकि आप एक हो गवर्नमेंट जॉब एस्पिरेंट्स, आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, फिलहाल आपको इतना एक्सपीरियंस हो जाना चाहिए कि हाँ ये मुझे इंपॉर्टेंट लगा और ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो कमेंट करके जरूर बताइएगा कि भैया ये वाला मुझे सबसे इंपॉर्टेंट लगा, तभी तो पता चलेगा कि आपकी तैयारी किस लेवल की है। और वीडियो पसंद आया लाइक करिएगा, अपने दोस्तों से शेयर करिएगा। सभी लोगों से मुझे यही शिकायत है कि यार सब वीडियो देख के निकल जाते हैं, कोई भी शेयर नहीं करता और ना ही वीडियो को लाइक करता। तो लाइक शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और एवरी Sunday शाम पांच बजे the current affairs show आपको रेगुलर बेसिस पर मिलता रहेगा, बेफिक्र रहिए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए जय हिंद।